पुलतेना की मुस्लिम गाय का ये करते हैं, मुस्लिम गाय को पूर नहीं करते हैं, वो अलग दरिश्टी से देखते हैं, जबके हमारे घरों में गाय और गाय का दूद अभी भी मिलेगा, उन्हीं के लिए वो बीर छोड़ा गया था, राज मौजूद है, और उन्हीं की कोड़े ब्रावन वार्डियों ने, रसूली चड़े कोई और करे कोई और भगे कोई, मैं संदेश सिर्फ इतना देना चाहूंगा कि मुस्लमान कहीं भी रहे, कहीं भी पहले वो चाहिए वो सनातर नहीं थे, कि छेतरे थे, वो बाद में अपना मान ले आए, लेकिन वो आंधियों के सामने, उन में ताकत ना सही, पर हांसला होगा जरूर, और इस तरह से गर नदी बहती रही तो देखना, तए समंदर तक का एक दिन फांसला होगा जरूर, यही जो है, S.C.H.T.O.V.C. ये मुक्तलिफ नदियां हैं, ये बहती रही, तो जरूर जरूर हम अपन की मंजिल को हासिन कर पाएंगे, व्योस्ता परिवतन कर, प्रहमनियत की तारीख, प्रहमनवाद का इतिहास, हिंदी में कुछ किताबें मैंने लिखी हैं, उसमें से एक का भी नाम लिया है कि सम्विधान की प्रस्थावना, प्रहमनवाद, वियोधी, करांती का घोशना पक असलाम आलेकूं, जै मोलनी वासिए, मच पे बेटे हुए सारे आधरेनी महनुबाफ, आज के देख सकता करते हुए, मनने वामन में साम साथ, और आरमन की राष्टे देख चानममर साथ, और दिगर हाजरात, और देश के कोने कोने साहिए, सबी मोलनी वासिए, सबी को जै मोलनी वासिए, वच्चों की जादा हो गया और मेरा नमबर सबसे बाद में आया है, मैं सिर्फ इतना ही कहना चाहूंगा की मेरे नाम के आगे कुशीद खान कायम खानी, सिर्फ एक मिनिट मैं इसी इंट्रूडेक्शन में लगाना किया, उन्ही के उलाद हमें कायम खान, कायम खान के उलाद होगे, कायम खानी, हामारा जो है इतियास 206 साल पूरे राजिस्तान से लेके हराना तक के सार्शनरा हम लोगों का, उसके बाद जो भी नबाब हुए, वो वीर हुए, उन्होंने मंदिस से मस्जीद, बावडी और द्रमशाला सराय पब्लिक के लिए बहुत काम किया और वीर भी हुए, क्योंकि उच्छतरी सम्दाइक से थे, राजबुत थे, लड़ना जानते थे, लड़ाके थे, जो कि सारे मुनिवासी हैं, बस ये एक अलग बात है कि सब को चार भागों में पाखडवां ने बाठ दि अब तक किसी भी बड़े नेता, बड़े समासुदारेक, शेथ ने या राजनेता ने नहीं चोड़ा होगा, वो बीर आज भी मुझूद है, और उन्हीं के वक्त जो लोग बोलते हैं कि मुस्लिम गाई का ये करते हैं, मुस्लिम गाई को बो नहीं करते हैं, वो अलग करना एक अबराद था, इवेन मर्तुदन था, तो वो कैसे कर सकते हैं, कि हम लोग सुर्वे से आतकवादी थे, आतककारी थे, हमरा जो अभी चाहर ही अलग है, अच्चोंकि आज विशे तो इन्होंने मुझे दिया था, दो नंबर, पॉंट नंबर दो, बम फोड़े ब्रा पहले वो चाहिए वो सनातर नहीं थे, कि छत्री थे, वो बाद में अपना हमान ले आए, लेकिन वो अभी तक अपना धर्म नहीं छोड़े हैं, जो कि समता, समानता, बंदूत्रा, यह हमारा और बामसेप का सेम ही है, तो मैं वावनवे स्लम साब से वादा करता हूं, और आ आप कायोजन हो, चैराजस्तान हो या पूरा भारत हो, हम आपको वाँ खड़े मिलेंगे, आपने मुझे बोने का मोका दिया, बहुत बहुत धन्यवाद, आप लोगों ने मुझे सुना, उसके लिए सुक्रिया, जै भीम, जै भारत, जै सविदा, वहावन विश्राम साब तरश्य बला चुके हैं, काफी देर से यह सभी को सुन वी रहे हैं, राष्टे मुझलिब मौर्चा क्या है, किस तरह से काम कर रहा है, क्या इसके अद्देश है, क्या इसकी अपील आवाम से की गई है, उसके एक पैम्प्लेट बना गया है, जो पूरा राष्टे बहुजन साहथी उसको पढ़के समझ सकता है उसी पेंप्लेट का विमोचन यहां पर अभी आपके सामने क्या जाएगा यह हिंदी और दोनों जबानों में इसको तैयार किया गया है तो मैं गुदारिश करूंगा बहुजर नायक मौतरम मरिशाम साब से और अभी राष्ट्र कि बहुजर मुक्ति पार्टी के राष्टे अद्द्रक्ष मौतरम प्रविंद्र परताब सिंध्यमा पर स्रश्व लाचिक है उनका भी सुहागए ताभी नंदन वो कहता है रहे कि अगर इस तरह से इस चोबी से मिलके जुड़के काम करते रहे तो हमारी जो तकालिव दूर हो सकती हैं कि खत्म एक दिन रंजगम का सिलसला होगा जरूर और अपने हक में भी कभी तो फैसला होगा जरूर कुछ परिंदे उल रहे हैं आंधियों के सामने उन में ताकत ना सही पर हांसला होगा जरूर और इस तरह से गर नदी बैती रही तो देखना तए समंदर तक का एक दिन फांसला होगा जरूर यही जो है सी, सी, अश्टी, औविस्टी यह मुक्तलिफ नदीया हैं यह बैती रही तो जरूर जरूर हम अपनी मनजल को हासल कर पाएंगे वेवस्टा परिवतन कर पाएंगे और जो हमारा उद्देश यह बामसर्फ का उद्देख्श है भारत मुक्ति मुक्तलिफ यह उस उद्देश को पूरा करने में हम कोई कसर बाकी नहीं रखेंगे यही ऐलान यही अज्म है चोती है भारती समाज का तपकाती नि उसका मुकाबला हम जो कर सकते हैं वो सोशल जस्टिस के एडियालोजी से कर सकते हैं जिसके लिए वामसर्फ और आश्रुमिस के मुर्चा काम कर रहा है एक और किताब उर्दु में है जो पब्लिश हुई थी और वो खतम हो गए प्रहमनियत की तारीफ प्रहनवाद का इति इसमें मैंने किया है कि जो प्रियंबल है दस्तूर का कंस्टिटूशन का उस कंस्टिटूशन को बाबा साहब की तक्रीरों और बाबा साहब की स्पिचेस और बाबा साहब के जो लेग हैं उनकी रोशनी में मैंने उसको समझाने की गोशिश किये कि किस तर ये प्रियंबल एक खोशना पत्र है, एक संकल पत्र है ब्रह्मनवाद विरोधी कराम्ती के लिए और चारिक पुस्तकें और हैं हिंदी में जिसमें से कुछ महां पर रखी हुई है उसमें जो है उनके नाम अभी मेरे जहन में नहीं आ रहे है एक है मजलुमों की एकता है और सब वेकल्पिक तो इससे साड़े तीन परसेंट ब्रह्मन अल्पसंख्यांक रहता है या बहुत संक्यांक हो जाता है साड़े तीन परसेंट ब्रह्मन बहुत संख्यांक हो जाता है अगर साड़े तीन परसेंट ब्रामण को साड़े तीन परसेंट बनाने का काम कर लो और उन्हें ऐसा करने का को साड़े तीन परसेंट है वो कोशिश कर रहा है कि एस्सी एस्टी ओविसी को हिंदू बना कर बहुसं के बनाने की मुसल्मान पहले हिंदू बना कर रख लिया है ब्रामण कोशिश कर रहा है लगातार कोशिश कर रहा है कि एस्सी एस्टी ओविसी के लोगों को हिंदू बनाए लाए क्या इसके बारे में इस इतिहास के बारे में आप लोगों ने कोई बारिकी से अध्यर किया इस सोचने की बात है कि जो अंग्रेज लोग है इस बात के लिए कोशिश कर रहे थे अंग्रेज लोग इस बात की कोशिश कर रहे थे प्रियास कर रहे थे और जब इन लोगों को इस तरह की कोशिश करके कि यसी की हजार से ज़्यादा जा दिया और ओवी सी की तीन हजार साथ सो त्रता लिज जा दिया और ऐसी एस्टी ओविसी की मिला कर छे अजार टुक्डे अब जब आप कर लो मिसल्मान की थेरी इंदो मुसल्मान फेरी इंदो मुसल्मान की थेरी पर काम करते हैं तो आप तमाम ये से स्टी ओवी सी को हिंदू मानकर सोचते हों जो छे हजार जाती के टुकड़ों में बटेवी लोग है जो ब्रामिनीजम ने ब्रामनों ने इनको तक्सीम किया तक्सीम कि सब्सक्राइब यहां पर सामें बटेव हैं उनको क्या कंसर्ण मुसल्माने के मसला तुम्हारा मसला तुम हल कर लो लेकिन वापसेप की सोच यह फिकर जाल साब को यहां पर लेकिया आती है रास्ते मुसलिम मुर्चा के लिए काम करने के लिए फंड जमा करते हैं और इस तरह से जो समाज को जो तोड़ने की जो बात हो रही है हम जोड़ने की बात कर रहे हैं और लोग भी जोड़ रहे हैं तो अगर सिर्फ अगर हम रास्ते मुसलिम मुर्चा का अगर प्रोगाम ह होते तो फिर यह कोई बड़ी बात नहीं थी लेकिन रास्ते मुस्लिम मुर्चा और बामसेफ की यह सोच है कि उन्हों ने यस्टी यस्टी ओबी सी जिस तरह से छत्री समाज के हैं हमारे दासराम नायक साब यस्टी समाज से हैं उनको तमाम चीज़ां को काम करने के लिए हुशिछ कर रहा है असल में हमारे दुश्मर को सुप में बड़ी तक्रीफ यह है कि हम बातना चाहते हैं और बामसेफ वाले इसको जोड़ना चाहते हैं जब हम जोड़ेंगे तो फिर ताखगत उनको मालूम है जल्म तो कमजोर है के पर होता है, मजलूम के पर होता है, तो इसलिए बहुत सारे जिसा 91 एक्ट के बारे के अंदर हुने एक पाइंट रखे, 91 खानून कि इतना भी अच्छा बनाईए, काशिराम साब का मशूर जुम्ला है, हमारी अदालतें फैसले सुनाती है, इंसाफ ने पाइसले सुनाती है, इंसाफ ने खा principle, आफ ने दिना प्रो जुम्ला